दर्शकों, supremecourt में tamilnadu की सरकार ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण हलफनामा इस बार दायर किया है, क्योंकि supremecourt ने पूछा था सभी से एक याचिका के आधार पर कि एक याचिका जो कि अश्विनी उपाध्याय, जो कि बीजेपी के नेता भी हैं और वकील भी हैं, उसने एक याचिका डाली थी कि धर्मांतरण के खिलाफ कोई कड़ा कानून बनाया जाना चाहिए, जबकि धर्मांतरण की जो सुविधा है या धर्मांतरण की जो आज़ादी है वो संविधान देता है। इसके बावजूद बहुत सारे राज्यों ने कानून बना रखे हैं। तो इस बार फिर राज्यों से supremecourt ने पूछ लिया कि क्या ऐसा कोई कानून बनाया जाना चाहिए, तो राज्यों ने अपने अपने तरह से बातें कही, लेकिन इसमें tamilnadu का जो हलफनामा है बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही गजब की बात उसमें कही गई। ये, ये कहा गया है कि धर्म परिवर्तन का अधिकार खुद संविधान देता है, संवैधानिक अधिकार है और अपने धर्म का प्रसार करना कोई गलत बात नहीं है। कोई अवैध तरीके से अगर धर्म का प्रसार करता है, यानी कि जबरन करता है, मारपीट के करता है, लालच दे के करता है, तो फिर बात अलग हो सकती है, लेकिन अवैध तरीके से नहीं कर रहा है, जबकि अगर वो शांतिपूर्ण तरीके से अगर वो अपने धर्म का प्रसार करता है तो ये उसका अधिकार है, संवैधानिक अधिकार है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। और खुद आस्था चुनने यानी कि आस्था बदलने का भी जो अधिकार है वो संविधान देता है। इसलिए कोई अगर खुद धर्म परिवर्तन अपना करता है, अपनी इच्छा से करता है, तो इसमें कोई गलत बात नहीं है, उस पर कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती। दरअसल हो क्या रहा है दर्शकों की हिंदू धर्म लगातार लोग छोड़ते चले जा रहे हैं, जगह-जगह पर जो है बौद्ध धर्म अपनाया जा रहा है, कहीं पर कोई दूसरा धर्म, लेकिन हिंदू धर्म ज़्यादातर लोग छोड़ते हुए नज़र आते हैं। कारण यह है कि इसमें असमानताएँ हैं बहुत सारी, जो वर्ण व्यवस्था की वजह से जो ऊंच नीच की भावनाएं हैं, इस वजह से लोग त्रस्त हैं, परेशान हैं और लगातार छोड़ते जा रहे हैं और संख्या जो है वो कम होती जा रही है। और यही इनकी चिंता है जो कि इस प्रकार की चीज़ों को बनाए रखना चाहते हैं उनकी, तो उन्होंने इस प्रकार के याचिकाएं दायर की, लेकिन supremecourt ने चूंकि पूछ लिया तो राज्यों को अपनी बात कहनी पड़ी और इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण तर्क है tamilnadu का जो उन्होंने ये बात कही। अब देखना यह है कि supremecourt इस पर क्या संज्ञान लेता है, supremecourt का क्या रुख होता है।